सभी विद्यार्थियों, साथियों और मित्रों को नमस्कार। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर हम चर्चा कर रहे हैं, समय प्रबंधन। समय प्रबंधन सबसे महत्वपूर्ण एक मसला है। मुझे लगता है कि समय प्रबंधन जिस व्यक्ति ने अच्छा कर लिया, जीवन में उसकी बहुत सारी समस्याएँ स्वतः ही दूर हो जाती है। तो समय प्रबंधन के इस विषय पर वैसे बहुत सारी बातें हैं जो डिस्कस की जा सकती है, लेकिन हम बहुत संक्षेप में उन बातों के ऊपर गौर करेंगे जिनको समझ करके, जिनको सीख करके हम हमारी प्रोफेशनल लाइफ को भी अच्छा कर सकते हैं और जीवन में व्यवहारिक तरीके से हम जो जीवन जीते हैं उसको भी अच्छा कर सकते हैं। तो समय प्रबंधन प्रोफेशनल लाइफ में भी बड़ा महत्वपूर्ण है और अपने दैनिक जीवन में भी बड़ा महत्वपूर्ण है। तो हम इसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो हम आगे बढ़ने से पहले एक बार प्रोफेशनली समय का महत्व थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि आपके समय की कीमत क्या है। आपके समय की कीमत को जानने के लिए एक बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है, इससे कभी आप अपने समय की कीमत निकालिए। 1.5 को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे अपनी सालाना सैलरी से, फिर उसको डिवाइड करेंगे वर्किंग आवर्स पर ईयर, यानी एक साल में आपके कितने वर्किंग आवर्स है, अगर आप उससे डिवाइड करेंगे तो आपकी कॉस्ट पर आवर निकल करके आएगी। पर आवर कॉस्ट में अगर आप 60 का भाग देंगे तो कॉस्ट पर मिनट निकल करके आएगी। यानी ये सुनिश्चित होगा कि आपका एक मिनट कितना कीमती है। आपके एक मिनट, आपका एक मिनट प्रोफेशनली एक हजार रुपए का है, दस रुपए का है, सौ रुपए का है। ये इसलिए निकालना जरूरी होता है कि प्रोफेशनल लाइफ में अगर हम कई बार समय को जाया करते हैं, समय को वेस्ट करते हैं, तो हमें समझना चाहिए कि हमने क्या वेस्ट किया, कितना खोया, क्या पाया। तो कम से कम प्रोफेशनल लाइफ में हम इस फॉर्मूले को अप्लाई कर करके निश्चित तौर पर हमारे समय का, हमारा समय हमारे लिए कितना बेशकीमती है, उसके मूल्य को हम निकाल सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये एक बात निश्चित तौर पर सच है कि व्यवहारिक जीवन में भी और प्रोफेशनल लाइफ में भी हम लोग एक बहुत बड़ा भाग हमारे जीवन का वेस्ट कर देते हैं। अगर आप अपने दिन को भी एनालाइज करें तो दिन में भी एक बहुत बड़ा भाग आप वेस्ट कर चुके होते हैं। तो बहुत जरूरी है कि साइंटिफिकली आप अपने कामों को अपने साथियों को दीजिए, अपने सबॉर्डिनेट्स को दीजिए, अपने परिवारजनों से मदद लीजिए, अपने मित्रों से मदद लीजिए। सारा काम आप अकेले नहीं कर सकते हैं, तो आप डेलीगेट कैसे कर सकते हैं, दूसरों को टास्क दे कैसे सकते हैं टाइम इफेक्टिव तरीके से, इस पे भी सोचा जा सकता है। इसके ऊपर आगे हम बातचीत करेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आप रोजाना कितना समय वेस्ट करते हैं, तो उसको जानने का एक बिल्कुल सरल और सिंपल फॉर्मूला है, उसको आप समझने की कोशिश कीजिए कि आप अपने पूरे दिन को, दिन व्यवहारिक रूप से देखें तो 24 घंटे का होता है, हालाँकि एग्जैक्टली देखें तो समय 23 घंटे 56 मिनट और कुछ सेकंड्स का ही होता है, पूरे 24 घंटे का होता ही नहीं है।
लेकिन हम उसको 24 घंटे के हिसाब से देखें तो 24 घंटे को आप अगर 30-30 मिनट के चंक्स में डिवाइड करें, यानी 24 घंटे के हिसाब से 48 चंक्स में अगर आप डिवाइड करें तो आप पाएँगे, फिर उनको एनालाइज करें उन चंक्स को कि जैसे आपसे सात से साढ़े सात आपने क्या किया, साढ़े सात से आठ आपने क्या किया, आठ से साढ़े आठ आपने क्या किया, साढ़े आठ से नौ क्या किया, तो उन चंक्स में आप पाएँगे कि पूरे 48 घंटों में बहुत सारे चंक्स यानी 70 टू 80 परसेंट चंक्स आपके इस तरह के जा रहे हैं जिसमें आपने कोई बहुमूल्य योगदान अपनी सक्सेस को पाने के लिए नहीं किया, अपने सपनों को पाने के लिए नहीं किया, या आपने जो अपने जीवन में उद्देश्य गोल बना रखे हैं, प्रोफेशनल गोल्स बना रखे हैं, उन चंक्स में ये क्षमता नहीं है कि वो आपको उन प्रोफेशनल गोल्स के नजदीक ले जाए, उन प्रोफेशनल सपनों के नजदीक ले जाए। तो इस तरह के चंक्स अगर आपके रोजाना वेस्ट हो रहे हैं, शाम तक आप पाएँगे कि उन 48 चंक्स में से बहुत बड़ा भाग आपने उन कामों में वेस्ट कर दिया है जो आपके लिए बहुत उपयोगी नहीं है। केवल उसमें बहुत ज्यादा मनोरंजन था, केवल उसमें इधर-उधर की बातों में टाइम वेस्ट था, लोफिंग अबाउट था। सो इन चीजों के बारे में बहुत गंभीरता से सोचने की जरूरत है अगर हम समय प्रबंधन की बात करते हैं। फिर हम आगे बात करते हैं कि एक आदर्श स्थिति क्या होती है समय प्रबंधन की। तो सबसे पहले आप समझिए कि एक आदर्श स्थिति वो होती है जब आप रूटीन टास्क में केवल 15% समय देते हैं और अपने ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स, वो प्रोजेक्ट्स जो अभी चल रहे हैं उसमें आप 25% समय देते हैं, और प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में आप अगर 60% का समय देते हैं प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में, यानी बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आगामी दिनों में आप क्या करने वाले हैं, उस प्लानिंग डेवलपमेंट में अगर आप 60% का समय देते हैं तो ये बहुत आदर्श स्थिति है और बहुत महत्वपूर्ण स्थिति है, क्योंकि अभी की planning one stitch in time saves nine, यानी समय पर अगर आप किसी योजना को अच्छे तरीके से बना लेते हैं तो आगामी बहुत सारी समस्याएँ आपकी स्वतः ही बच जाती है। तो पीछे जो आपने टाइम लॉक बनाया सात से साढ़े सात, साढ़े सात से आठ वाला, यानी अड़तालीस चंक्स में जो आपने बनाया, उसमें आप पाएँगे कि बहुत सारा जो समय आपका वेस्ट हो रहा है, अगर आप प्लानिंग करते हैं, अगर आप व्यवस्थित हैं, तो निश्चित तौर पर आपका जो टाइम वेस्ट हो रहा था वो आप कंस्ट्रक्टिव तरीके से यूटिलाइज होने लगेगा और आपको खुद को बहुत अच्छा लगेगा, आपने खुद में एक आत्मविश्वास आएगा, आप खुद एक अच्छा अपने भीतर ऊर्जा को महसूस करेंगे। तो अगर हम समय को और व्यवस्थित तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो कुछ प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। आप अपने सारे एंगेजमेंट्स को दिन भर में आप क्या-क्या करने वाले हैं, अपने वर्क को क्लासीफाई कीजिए, अपने पास में एक छोटी डायरी रखिए, ऑफिस में बड़ी डायरी रखिए। डायरी अगर आप नहीं रखते हैं, अनकंफर्टेबल है, तो आपके पास में मोबाइल में एक नोटपैड रखिए, मोबाइल में और भी किसी भी तरीके से अपने टास्क मैनेजर की तरह कुछ टास्क आप उसमें रखिए मोबाइल में और तीन तरह के टास्क की आप लिस्ट बनाइए। आप जब लिस्ट बनाते हैं अपने कामों की, एक छोटी सी पेपर, पेन पेपर भी रख सकते हैं अपनी जेब में, वो भी पर्याप्त है। तो जब भी आप टास्क बनाते हैं उसमें तीन तरह के टास्क होंगे, टाइप ए, टाइप बी और टाइप सी। टाइप ए के वो टास्क होते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत अर्जेंट है, यानी बहुत इंपॉर्टेंट और अर्जेंट टास्क है, उनके आगे आप लिखिए टाइप ए। टाइप बी के जो टास्क होते हैं वो या तो महत्वपूर्ण है या अर्जेंट है, यानी दोनों में से कोई एक होगा, तो वो टाइप बी का टास्क है। उसके बाद टाइप सी का टास्क है, वो बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, बहुत अर्जेंट नहीं है, लेकिन उस काम को करना है, यानी अर्जेंट नहीं है, महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन करना जरूरी है। तो आप इन तीनों टास्क के ऊपर, मतलब सभी टास्क के ऊपर ये तीन लेबल अगर आप लगा देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपके कौन-कौन से काम किस-किस अर्जेंसी की है या किस-किस इंपॉर्टेंस के है, तो आप उस तरह से उसको तवज्जो देंगे। तो अगर आपकी लिस्ट में टाइप ए के टास्क बहुत ज्यादा हो गए हैं तो थोड़ा सा आपको अलर्ट होने की आवश्यकता है, थोड़ा सा आपको रीडिफाइन करने की जरूरत है कामों को और टास्क को डेलीगेट करने की जरूरत है। यानी आप अकेले अगर आप जूझेंगे तो अपने आप को मुसीबत में पाएँगे। तो बेहद जरूरी है कि आप उन कामों को अपने, अपने सबॉर्डिनेट्स को डेलीगेट कीजिए, अपने ऑफिस में लोगों को बांटिए उन कामों को। और अगर आप घरेलू जिंदगी में आप अपने फैमिली मेंबर्स को, साथियों को, ब्रदर्स को काम दीजिए कि इस काम में आप मेरी मदद कीजिए, तो निश्चित तौर पर आप सही दिशा में आगे बढ़ेंगे और खुद अपने आप में बहुत कंफ्यूज्ड और परप्लेक्स्ड आप महसूस नहीं करेंगे, बहुत कंफर्टेबल महसूस करेंगे। देखिए, जब आप प्रायोरिटी सेट करते हैं तो कुछ पॉइंट्स आपको हमेशा याद रखने पड़ेंगे कि जब भी आप प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग कभी भी समय का वेस्टेज नहीं है। प्लानिंग का मतलब है कि आप समय का बहुत अच्छा सदुपयोग कर रहे हो। आप एक घंटे की प्लानिंग में हो सकता है कि महीने भर की ऊर्जा बचा सकते हैं। मतलब अगर आपने एक घंटे की प्लानिंग नहीं की तो कई बार आप दस दिन पंद्रह दिन जूझेंगे। अगर आपने प्लानिंग बहुत अच्छे तरीके से कर दी तो निश्चित तौर पर लॉन्ग रन में आपका समय बचेगा, इसमें कोई शक नहीं है। Time management का मतलब ये नहीं कि कामों को बहुत तेजी से आप कर रहे हैं, हड़बड़ाहट में कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। Time management का मतलब है कि अब आप कामों को बहुत व्यवस्थित तरीके से, बहुत व्यवस्थाबद्ध तरीके से और इफेक्टिवली आप कामों को कर रहे हैं। और इतना भी ध्यान जरूर रखा जाना चाहिए कि आप काम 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 कोल्हू के बैल की तरह सिर्फ कामों में उलझना ही आ, काम नहीं होता है। बीच बीच में आप छोटे छोटे ब्रेक लीजिए जिसमें आप में नए केमिकल्स बनेंगे, मस्तिष्क में नई ऊर्जा आएगी, नए तरीके से आप सोचने लगेंगे, अधिक ऊर्जावान तरीके से आप काम करेंगे, मस्तिष्क स्वस्थ रहेगा। तो छोटे छोटे ब्रेक लीजिए उसमें सप्ताह अंत में सैटरडे को प्रकृति की गोद में कोई छोटे बड़े पिकनिक किए जा सकते हैं, आप फ़िल्म देखने जा सकते हैं, आप खेलने के मैदान में जा सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे ब्रेक्स आपको नई ऊर्जा देंगे, नई सोच देंगे और निश्चित तौर पर आप प्रभावी तरीके से दूसरे दिन या अगले ही और आप काम करने में अपनी क्षमता को बढ़ा हुआ पाएँगे, महसूस करेंगे। तो ये भी किया जा सकता है। और बहुत महत्वपूर्ण बात है कि आपके पास में एक मास्टर लिस्ट होनी चाहिए, चाहे एक छोटे से पेपर में बनी हुई या मोबाइल में बनी हुई, रोज सुबह आपके पास में एक लिस्ट हो, उस लिस्ट में आप क्या क्या आज करने वाले हैं ये आपके पास में निश्चित तौर पर लिखा हुआ होना चाहिए। और उसकी इलेक्ट्रॉनिक प्लानिंग की जा सकती है। अब आजकल तो हर एक के पास में गैजेट्स है, मोबाइल्स है, उसमें बहुत सारी चीज़ें प्लानिंग की जा सकती है। अगर नहीं है तो एक डायरी और पेन निश्चित तौर पर मदद कर सकता है। और हर काम की एक डेडलाइन रखिए। जब आपने टाइप ए, टाइप बी और टाइप सी के टास्क को कैटेगराइज किया है तो आप मान के चलिए उसके ऊपर आपने कुछ लिखा है, कोई तारीख आगे लिखी है, कुछ आवर्स उसके आगे लिखे हैं। अगर आप डेडलाइन सेट नहीं करेंगे टास्क की तो टास्क कभी भी अकम्प्लिश सही तरीके से नहीं होगा। और जब भी आप टास्क को डेलीगेट करते हैं, अपने साथी को टास्क देते हैं, तो सारे काम बोझिल से उस एक व्यक्ति को नहीं देने चाहिए। कुछ इंटरेस्टिंग काम उसकी झोली में जाने चाहिए। आ, सारे के सारे बोझिल काम अगर आपने एक ही व्यक्ति को दे दिए तो उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट होता है। तो आप सोच समझ के डेलीगेट कीजिए, लोगों के इंटरेस्ट को भी जानिए कि वो आ, क्या करता है, उसको क्या दिया जाना चाहिए, किस काम को कौन एंजॉय करेगा। इन तमाम चीजों को समझते हुए काम को डेलीगेट किया जाना चाहिए। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, बहुत सिंपल सी बात है कि अपने वर्क प्लेस को बिल्कुल साफ सुथरा रखना चाहिए। कौन सी चीज कहाँ पे रखी जानी चाहिए, ये अगर आ, किसी व्यक्ति को आ गया तो उसके जीवन में बहुत सारा टाइम बचेगा। कंप्यूटर डेस्कटॉप पे भी बहुत सारी अगर उलझनें पड़ी है, बहुत सारे फाइल फोल्डर कहाँ है, रिपीट हो रहे हैं, डेटा में रिडंडेंसी हो गई है, ये तमाम चीज़ें अगर है तो निश्चित तौर पर मान के चलिए कि आप अपने व्यक्तिगत जीवन में बहुत सारा समय वेस्ट करेंगे, क्योंकि सही समय पर आपको सही चीज़ कभी नहीं मिलेगी। तो जब भी आपको समय मिले अपने desk, drawers, room, almirahs, computer desktop, computer का इंटरनल फाइल मैनेजमेंट सिस्टम, उन सबको व्यवस्थित किया जाना चाहिए, तो उससे आपको समय बचाने में बहुत अधिक मदद मिलेगी। और तमाम चीज़ें जो छोटी-छोटी होती है, कई बार होता है कि एक आपको पेन पेंसिल नहीं मिली, ग्लू नहीं मिला, उसके चक्कर में आप पंद्रह मिनट इधर उधर सब चीज़ें टटोल रहे हैं। तो एक जगह पर एक ट्रे में, कंटेनर में आप उसको व्यवस्थित तरीके से रखेंगे तो जब भी जो दैनिक व्यवहार की चीज़ें आपके काम में आने वाली है कि स्टेपलर के लिए आप हो सकता है आधा घंटा आप वेस्ट कर दें, उस आधे घंटे में बहुत सारी प्लानिंग की जा सकती है, बहुत सारी योजनाएँ बनाई जा सकती है। तो उन तमाम चीज़ों को अपनी जगह पर रखा जाना चाहिए। और कंप्यूटर कंटेंट्स को जैसा मैं कह चुका हूँ कि बहुत क्लियर तरीके से उसको रखा जाना चाहिए। फिर आगे कुछ बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं कि ask helper to screen incoming phone calls for you, pick up phones to indicate the end of a meeting. कभी कभी क्या ऐसी बहुत सारी कॉल्स आपके पास में आती है तो अपने साथियों को आ, या तो अपना ऑफिशियल नंबर कुछ अपने असिस्टेंट साथी को दिया जा सकता है। तो अननेसेसरी जो कॉल्स हैं, ऐसी कॉल्स जो आपके लिए रूटीन कॉल्स है उसमें कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है तो वो अपने साथी को दीजिए, वो अपनी उस कॉल को अटेंड कर लेगा। आपका एक बहुमूल्य समय बचेगा, आपका जो कंसंट्रेशन है, आप जिस केंद्रीकृत तरीके से अपने काम पे फोकस दे वो फोकस नहीं हटेगा। तो अननेसेसरी कॉल्स को अपने साथी को, सबॉर्डिनेट को दे सकते हैं। और दूसरे लोग भी जब आपसे कई बार बात करते हैं, लंबी लंबी बातें करते हैं, बहुत संक्षेप में उनसे बात कीजिए और एक इंडिकेशन अपने पास में रखिए कि आप हाँ बस अब बात समाप्त करने वाले हैं, वरना आपका समय खर्च करने वाले दुनिया में बहुत सारे लोग होंगे जो लंबी लंबी बातें अनावश्यक रूप से करते रहेंगे, जिसका कोई तुक नहीं होता है। तो आप खुद भी जब फोन करें, कम से कम शब्दों में बात करें, दूसरे का कॉल आए तो उसको भी लास्ट में एक इंडिकेशन दें कि हाँ मैं अब इस कारण से बात को खत्म कर रहा हूँ या मैं कहीं बिजी हूँ, या आप कोई न कोई एक इंडिकेशन अवश्य दीजिए। और सामने बैठ के अगर कोई आपका टाइम वेस्ट कर रहा है ऑफिस में, तो अपनी बॉडी लैंग्वेज से कुछ न कुछ ऐसा कीजिए कि उसको अगले व्यक्ति को समझ में आ जाए कि भाई आ, मुझे किसी और काम में लगना है। ये बहुत जरूरी है। देखिए, हमेशा हमें सोचना चाहिए कि अगले व्यक्ति का भी समय बहुत महत्वपूर्ण है और अपना खुद का भी बहुत महत्वपूर्ण है। इस बात को हमेशा मस्तिष्क में रखा जाना चाहिए। और जब भी tell people when they can call you and note that time in your diary. कभी कभी हम कहते हैं ना, मैं पाँच मिनट बाद कॉल करता हूँ और हम पाँच घंटे बाद भी कॉल नहीं करते हैं। ये एक प्रोफेशनल छवि के लिए ठीक नहीं है। जब आपने किसी को कुछ भी कमिट किया है तो उसको एक बार डायरी में नोट कर लीजिए, कहीं पर अटका दीजिए, मोबाइल के अलार्म में डाल दीजिए। तो ये एक प्रोफेशनल कमिटमेंट होता है और आपके व्यक्तित्व में चार चाँद लगा देता है अगर आप वाकई वैसा करते हैं जैसा आपने कहा है। तो ऐसा करना चाहिए। और कॉल का एंड का एक सिग्नल देना चाहिए, है ना। कई बार कॉल एंडिंग आप कर रहे हैं, उसका एक सिग्नल होना चाहिए कि हाँ अच्छा चलो ठीक है, अपनी बात हो गई, ऐसा कुछ शब्दों से, कुछ बात से। और हमेशा जब भी आप कॉल करते हैं तो एक पेन डायरी पास में रखिए या पॉकेट में रखिए, जिससे आप चीज को तुरंत नोट कर सकते हैं, वरना कई बार ये एक मुसीबत बन जाती है। और एक महत्वपूर्ण बात है कि पढ़ते समय बहुत प्रिसाइसली चीजों को पढ़िए। आप अखबार को पढ़ते हैं, किसी पेपर को पढ़ते हैं, कोई करस्पॉन्डेंस आया है तो उसको बार बार पढ़ें, दस बार पढ़ें, टाइम वेस्ट करने के बजाय एक बार जब भी पढ़ें उसको पूरी आँखें गड़ा कर कंसंट्रेशन से उसे पढ़ेंगे तो दोबारा उसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये भी आपका समय निश्चित तौर पर बचाएगा।
और एसेंशियल जो रेफरेंस मटेरियल होते हैं, जो तमाम चीज़ें जो आपके रेफरेंस की होती है, आप रोज़ाना उनको इधर उधर अलमारी से निकालते हैं तो वो अपनी टेबल पर रखिए जो आपके रोज काम आने वाली है तो उनको दूसरे डॉक्यूमेंट से सेपरेट करके अलग रखिए। और इंटरनेट पे साइंटिफिक सर्चिंग कीजिए। इंटरनेट का यूज़ करते हैं, इंटरनेट का यूज़ करना भी एक पूरी साइंस है। अगर आप उसमें कुछ एक महत्वपूर्ण व्यक्ति से जानकारियाँ लेकर एक साइंटिफिक सर्च करते हैं तो आप निश्चित तौर पर अपना समय बचा पाएँगे। और आजकल तो इंटरनेट को फास्ट चलाने के लिए, पीसी को साफ सुथरा रखने के लिए, पीसी को बूस्टअप करने के लिए, उसकी स्पीड को बूस्टअप करने के लिए बहुत सारे टूल्स आते हैं, बहुत सारी टेक्निक्स है, तकनीकियन तकनीक विद से मदद लेकर के उसको ठीक कर दीजिए। कई बार इंटरनेट स्लो के चक्कर में आपका पूरा एक घंटा वेस्ट हो जाता है, जबकि उसको पीसी को साफ करके, उसको व्यवस्थित करके उसकी स्पीड को ठीक किया जा सकता है। तो जब तमाम चीज़ें जो किसी गैजेट से आपको नॉलेज से, तो नॉलेज को अपग्रेड कीजिए या तकनीशियन की मदद दीजिए कि वो उसको ठीक कर दे। उससे जूझना और समय वेस्ट करना बिल्कुल ठीक बात नहीं है। और आपके पास में एक एजेंडा भी होना चाहिए और फॉलोअप भी होना चाहिए। मीटिंग्स के जो मेमोरेंडम होते हैं कि आगामी मीटिंग में आपके पास में क्या एजेंडा है और पिछली मीटिंग्स का आपके पास क्या फॉलोअप है, ये तमाम चीज़ें आपका समय बचाएगी। और कई बार हमें कई जगह ट्रिप करनी पड़ती है, कहीं जाना पड़ता है, आना पड़ता है, छोटे-छोटे कामों के लिए, जैसे घर से भी आपको सब्जी लेने के लिए जाना पड़ता है। तो याद कीजिए बच्चे ने आपको क्या काम दिया, फादर ने आपको क्या काम दिया, ब्रदर ने आपको क्या काम दिया। एक ही रूट पे तीनों काम निपटाए जा सकते हैं। बच्चे ने कहा भाई कि मुझे आप आउटिंग पे नहीं ले जाते हैं, तो मॉल में शॉपिंग करते हुए आप आ, उसको बस ट्रॉली चलाने दीजिए, इधर उधर की चीजें उसको खुद कहिए तू चुन, उस ट्रॉली में डाल, उसको ट्रॉली चला चलाते ही मजा आ जाएगा। तो आप खरीदने कुछ और गए थे, बच्चे को भी एंजॉय करा के ले आए, भाई ने कुछ मंगवाया था वो भी कर लिया। तो कामों को थोड़ा जब भी करें साइंटिफिक तरीके से करें तो एक बहुत अधिक समय बचेगा। और हमेशा एक चेक लिस्ट रखिए, चेक लिस्ट में टाइप ए के काम कितने, बी के कितने, ए के अधिक हो गए तो डेलीगेट करने, बी के अगर हैं, और एक टिक लगाइए हमेशा। टिक लगाने के बाद में आपको बड़ी संतुष्टि मिलेगी कि देखिए सुबह मैंने 35 कामों की एक लिस्ट बनाई थी, अब उन पर टिक लग लग के ये लास्ट में पूरा हो चुका है। तो इस तरह का अगर आप सेटिस्फेक्शन मन में डेवलप करना चाहते हैं उस टिक को लगा लगा के कि अंत में 35 में से मैं आज 20 काम कर चुका हूं, तो शाम को एक सेटिस्फेक्शन आपके भीतर डेवलप होगा, ये बेहद जरूरी है। तो चेकलिस्ट रखिए, चेकलिस्ट पे रोज शाम को कितने काम हो चुके हैं उसके ऊपर टिक रखिए और अगले दिन के लिए वो काम कौन से ट्रांसफर करने हैं वो अगले दिन की लिस्ट में शामिल हो जाएँगे। और अनइम्पोर्टेंट इश्यू से डिस्ट्रैक्ट मत होजिए। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे हमारे फोकस को तोड़ने वाले ऐसे काम होते हैं, चीजें होती है, फला व्यक्ति ने उसको ऐसा कह दिया, तो उन चीजों को आप बहुत संक्षेप में निपटा दीजिए। उसके ऊपर बहुत नहीं उसको बुलाओ, उससे बात करें, ऐसे करें, उसको भी बुलाओ, इससे बात करें, नहीं। बहुत सारे जो अनइम्पोर्टेंट इश्यूज है जिनको चुटकियों में एक ही शब्द में एक ही सेंटेंस में निपटाया जा सकता है, उसको वहीं पर सेट कर दीजिए, तो आपके बहुत सारे बहुमूल्य, बेशकीमती समय को बचाया जा सकता है और आप भी फोकस्ड होकर के काम कर सकते हैं, वरना आपका खुद का फोकस निश्चित तौर पर समाप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये तमाम चीजें हैं जो समय के महत्वपूर्ण प्रबंधन करने के लिए बेहद जरूरी है। कहते हैं ना कि you cannot jump into the same river twice, एक ही नदी में आप दोबारा नहीं कूद सकते हैं। जब आप दोबारा नदी में कूदेंगे उस वक्त पानी नया होगा, प्रवाह नया होगा, हवा नहीं होगी, परिस्थितियां नहीं होगी, सब कुछ नया होगा। तो कहते हैं समय बीत पुनि का पछताने, समय बीत जाने के बाद पछताने का कोई मतलब नहीं। तो समय सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है और समय का जिसने सदुपयोग करना सीख लिया, निश्चित तौर पर वो जीवन में बहुत कुछ जीवन से निकाल सकता है। जीवन का पूरा निचोड़ उस व्यक्ति के हाथ में होता है। जीवन की रस निर्जरी में से पूरा रस निकालना वो ही जानता है जिसने पल पल को जिया है, पल पल का जो महत्व समझता है, वो निश्चित तौर पर समय का सही सदुपयोग कर सकता है। तो संक्षेप में मैंने आपको समय को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करने के लिए कुछ बातें बताई। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। Thank you, thank you so much.